तुम्हारा चाहने बाला तुम्हें आवाज देता है ना जाओ छोड़ कर तनहाँ सनम तुम मुझे भी पर्देशी बता रही थी अब मैं पर्देशी क्यों हूँ शिद्द तेगम से परिशान हूँ पर्देशी हूँ सनम मैं तेरे शहर में अंजान हूँ पर्देशी हूँ मुझ़ से नज़ रेना चुरा, मैं तो तेरी बस्ती में एक दो रोज का महमान हूं पर्देशी हूँ मैं तेरी दीद की सुनो पर्देशी हूँ तो क्यण हूँ मैं तेरी दीदी की चाहत में चला आया था अहुँ मैं तेरी दीद की चाहत में चलाया था मैं तेरे प्यार की पहचान हूँ पर देशी मैं तेरी प्यार की पहचान हूँ पर देशी हूँ लेकिन तुम पर देशी हूँ सुनो हर एक दर्द को दिल से लगाए बेठी हूँ हर एक दर्द को दिल से लगाए बेठी हूँ बहुत उदास हूँ सर को जुकाए बेठी हूँ बहुत उदास हूँ सर को जुकाए बेठी हूँ कभी तो आएगा ए यार तो मुझे से मिलने के लिए इस इंतिजार में नजरे जुकाए बेठी हूँ लेकिन मैं कह रहा हूँ ये नजरे जुकाए बेठी है तो मैं इंसे कह रहा हूँ क्या कि छुप छुप के आप यूँ हमें देखा न कीजिए अचा चुप चुप के आप यूँ हमें देखा ना कीजिए सनम हम आपके हैं आप यूँ परदा ना कीजिए लग जाए ना किसी की नजर आपको हुजूर जुलफों को बार बार सम्हाला न कीजिए अब ही महन्दी की बात कर रहेंगे लिख लिख के मेरा नाम अब रार भाई लिख लिख के मेरा नाम हतेली पे रात दिम इधर देखो इसको खुदा के वास्ते चुमान कीजिए इसको खुदा के वास्ते चुमान कीजिए लेगे नहीं के रहे हैं हमने युँ तेरी महबत का भरम रख़ा है और सब की नजरों से बचा के तेरा गम रख़ा है हमने यू तेरी महपत का भरम रखा है और सबकी नजरों से बचा के इसका गप रखा है मेरे दिल ने इसकी तसवीर बनाने के लिए कहा जब भी मैंने कागस पे कलम रखा है जब भी मैंने तेरे कागस पे कलम रखा है लेकिन ये कह रही है सुनो तुमने तो कागस पे कलम रखा है लेकिन मुझको वीरान नजर आने लगा वो ताज महल मुझको वीरान नजर आने लगा वो ताज महल सरम जब से तूने मेरे कमरे में कदम रखा है जब से तूने मेरे कमरे में कदम रखा है ये ताज महल की बात कर रहे हैं लेकिन सुनो वैसे भी तुम साली लगी उनकी और क्या ये जोगिए अची जमेरी साब करें मरादाबाद से गाए अब यह मुरादाबाद रहती है अब ने ना इंक जितना तो फिर का तो साली उन्ह उन्ह ऐनी नहीं तो कोई ने साली आदीघर वाली और है लेकिन सुनो ये ताज मेल की बात कर रहे हैं कि महबबत में मेरी खुश्यों के मरजाने को कहता है तुमने मरने का नाम लिया हिचकी आने लेगी अब ये ताजमहल की बात करे थे थे महबत में मेरी खुशों के मर जाने को कहता है और मेरे खातिर वो सारी दुनिया को ठुकराने को कहता है जो इंसान एक दिन का मेरा खड़्चा नहीं उठा सकता वो मेरे वासते ताजमहल बनवाने को कहता है अब सुनो, ताजमहल मैं क्यूं बनवाओं? क्यूं बनवाओं? नहीं, इसकी रिज़न है मैं देखो खलत नहीं कह रहा हूँ अब मेरे सामने ये जाने घजल बैठी है खोड़ा सा शार्फ करो शार्फ प्यारी का दिल में लिए रत्व अमल बैठी है अब मुझे आगरा जाने की जरुवत ही क्या है जब मेरे सामने ये मुम्ताज मेहल बैठी है चले जओ आगरा लेकिन सुरो खजल को आई ना करने में वक्त लगता है गजल को बहुत वक्त लगता है थोड़ा सा लगता है हम बहुत जल्दी बना लेते हैं गजल को आईना करने में वक्त लगता है और नई तुलहन को सवरने में वक्त लगता है मरीज इश्क से कह दो ना हाए हाए करे मरीज इश्क से कह दो ना हाए हाए करे क्यूंकि पुराने जख्म को भरने में वक्त लगता है हम सबसे महबत का इकरार नहीं करते हाँ प्यार तो करते हैं प्योपार नहीं करते और तुम जैसी हसीनों को इस दिल में जवा देकर हम अपनी दौलत को यूं बरबाद नहीं करते धिस्टों जब प्यार नहीं है तो भुला क्यों नहीं देते बदनामी का डर है तो खतब करो यह किस्सा इस प्यार की शम्मक को बुझा क्यों नहीं देते इदार देखो तुमारे खत नहीं मैसस तो है वैसे अब खत का जमाना चला गया लेकिन सनम प्यार करना जरा भी सीखो यह पुश्पा इदार देखो इदार क्या कह रहाँ प्यार करना जरा भी सीखो क्या जरूरत है दिल लगाने की प्यार करना जरा भी सीखो सनम सनम प्यार करना जरा भी सीखो क्या जरूरत है दिल लगाने की और आहा भरना तुमारी फित्रत है हमको आदत है मुस्कुराने की आहा इनको आदत है मुस्कुराने की लेकर उसनो महबस रिहा होना जरूरी हो गया है क्या बाते इंदर देखो मेरा तुझ से जुदा होना जरूरी हो गया है हाँ आप तुमारी शादी होने वाली है महपस दिरहा होना जरूरी हो गया है मेरा इस से जुदा होना जरूरी हो गया है वफा के तजरुबे करते हुए तो गुम्र गुजरी है जरा सा वेवफा होना जरूरी हो गया है अच्छा दिल दुखाया आपका आपकी महापत में याविवफा होना आपका आपकी म Courtney करने करके रहत दूब औरूरी होना wizard कर दो पर यrit कर दो přादद!